हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh लेकर आया हूँ आज आपके लिए Class 8 का honeydew का ये चैप्टर नंबर, अ, 6 है, जिसका नाम है this is JODY'S FAWN, written by M K RAWLINGS। यहाँ आपको बता दूं, मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, अ, आपको बता दूं, मैं दे दूं पहले से स्टोरी के कि इस वीडियो में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा राइटर के बारे में, थोड़ा सा ब्रीफ करूंगा कि रॉलिंग्स महोदया जो हैं ये क्या हैं। अ, अलावा इसके जो कैरेक्टर्स हैं इस लेसन में, इस स्टोरी में जितने भी कैरेक्टर्स हैं मैं उसके बारे में आपको नॉर्मली बता दूंगा। उसके अलावा बात करेंगे हम इस स्टोरी का, वो भी डिटेल में इमेज के माध्यम से, ताकि आपको पूरी कहानी आसानी से समझ में आ जाए। और फिर चलेंगे वीडियो के लास्ट में कुछ SOLUTION की तरफ, यानी कि जो बुक्स में आपके क्वेश्चंस हैं उसका आंसर आपको इस वीडियो के अंत में मिलेगा। तो आराम से इत्मीनान से आप बैठिए, ध्यान से देखिएगा इसे, आपको इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेने की कहीं से जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। ये हैं महोदय राइटर, जिनका नाम है, अगर आप देखें पूरा नाम इनका मार्जोरी किनन रॉलिंग्स। ये 1896 में पैदा हुई थी यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, और ये, अ, 1953 में इनका डेथ हो गया था। फेमस वर्क यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख लीजिएगा कि जिसके कारण ये प्रसिद्ध हुई। और यहाँ पर लिखा हुआ है साफ-साफ कि ये पुलित्जर प्राइज उन्नीस सौ उनतालीस में इनको पुलित्जर प्राइज मिला था द यर्लिंग एक बुक थी उसके कारण। मैं आपको द यर्लिंग जो बुक है इसके बारे में भी अभी आगे बताने वाला हूँ मैं। तो पुलित्जर प्राइज़ क्या होता है मैं आपको ये थोड़ा सा बता दूं, आपको शायद अंदाज़ा हो, पता हो कि दुनिया में लिटरेचर यानी कि साहित्य यानी कि लिखने के क्षेत्र में दी जाने वाली जो सबसे बड़ी पुरस्कार होती है वो होती है नोबेल, ठीक है, नोबेल। जो सेकंड होती है वो होती है Man Booker Prize, Man Booker Prize. जो थर्ड होती है वो होती है पुलित्जर प्राइज, जो इन महोदया को मिला। दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी पुरस्कार लिटरेचर के क्षेत्र में दी जाने वाली पुलित्जर प्राइज मिला इनको, इसके, आ, इन राइटर को 1939 में। इसके कारण आपको अंदाजा होगा कि राइटर जो है वो बहुत फेमस थी। ये द अर्लिंग के लिए पाई थी, द अर्लिंग के लिए। आप, आपको चलता हूँ लेकर के सोर्स ऑफ द स्टोरी बताने, यानी कि ये स्टोरी का सोर्स क्या है, कहानी ली कहाँ से गई है। ये जो एक्सट्रैक्ट है, जो ये कहानी का एक छोटा सा भाग है जिसका नाम है this is JODY'S FAWN, ये लिया गया है मार्जोरी किनन रॉलिंग के फेमस फिक्शन जिसका नाम है द यर्लिंग। अभी आपने इसके पहले देखा था द यर्लिंग, द यर्लिंग के लिए इनको मिला था Nobel prize, sorry Pulitzer prize, यानी कि इसी बुक के लिए इनको पुलित्जर प्राइज मिला था। और इसी बुक का ये एक पार्ट है जो आप पढ़ने वाले हो जिसका नाम है this is JODY'S FAWN, यानी कि ये बहुत ही फेमस लेसन आप कह सकते हो, बहुत ही फेमस स्टोरी कह सकते हो आप। और ये जब पब्लिश हुआ था ना 1939, 38 में पब्लिश हुआ था, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे 2.5 लाख कॉपीज बिकी थी उस समय यूएसए में।
ढाई लाख कॉपी बिकी थी, अंदाज़ा लगा सकते हो आप, ढाई लाख कॉपी जो है, जो होता है वो नॉर्मल नहीं होती है। तो बहुत ही फेमस स्टोरी का ये एक पार्ट है जिसका नाम है this is Jody fawn. हम चलते हैं कुछ कैरेक्टर्स के बारे में जो मेजर मेन कैरेक्टर्स हैं। इतने ही कैरेक्टर्स ये हैं इस स्टोरी में, सारे कैरेक्टर्स मैं आपको बता दे रहा हूँ कि कौन-कौन है इस लेसन में। तो पहले हैं महोदय हमारे एजरा बैक्स्टर, जिनको पेनी के नाम से जाना जाता है। Ezra Baxter, E Z R A B A X T E R, Ezra Baxter महोदय जो हैं ये फादर हैं जॉडी के। इनको सांप ने काट लिया है इनके हाथ में, ठीक है। जॉडी और इनके पिता जो हैं ये एक डो को मारते हैं। डो मतलब होता है मृगी, मृगी मतलब होता है फीमेल ऑफ हिरन, हिरनी कह सकते हो आप, हिरणी कह सकते हो आप, मृगी कह सकते हो आप। तो डो को मार देते हैं क्योंकि कहा जाता है कि अगर आपको सांप काट ले और आप अगर हिरणी को मार दो और उसके हार्ट को, उसके लीवर को अगर आप यूज कर दो उस जगह जहां पर पॉइजन है, जिस जगह काटा है सांप ने, तो इंसान बच जाता है। तो इसके कारण इन्होंने मार डाला इनके, अ, जोडी जो है, जो छोटा सा लड़का है नौ दस साल का, और जो उसके फादर है, दोनों लोग मिल करके मारते हैं एक डो को, एक हिरणी को, और फिर उसके हार्ट और लीवर का यूज करते हैं पॉइजन को हटाने के लिए। बाद में ये महोदय जो है, चूंकि डो जो है, जो मृगी है, जो हिरणी है, उसका एक बच्चा फॉन जिसे कहते हैं, मृगी के बच्चे को कहते हैं fawn, F A W N, यानी कि मृग, मृग, मृग शिशु, यानी कि हिरणी का बच्चा। तो वो चूंकि बचा हुआ था, माँ को मार डाला इन लोगों ने, बच्चा बचा है। इस बच्चे की ही कहानी है पूरी स्टोरी में। बच्चे को कैसे, अ, जॉडी जो है वो अपने घर लाता है, कैसे परमिशन लेता है अपने माँ बाप से कि वो जॉडी जो है वो कैसे लेकर के आए उस बच्चे को अपने घर। तो किस तरीके से स्टोरी में एक, अ, बच्चे जो जॉडी जिसका नाम है और एक बच्चा जो फॉन है, जो हिरन का बच्चा है, दोनों बच्चों के बीच में कितनी अच्छी सी आप कह सकते हो बॉन्डिंग बनती है, और कैसे एक बच्चा जो इंसान का है वो दूसरे बच्चे जो हिरन का है उसको लेकर के अपने घर पर आता है। दूसरा जो कैरेक्टर है वो है ओरा बैक्स्टर, जो मदर है, जो माँ है जॉडी की। ये भी अलाउ कर देती हैं कि हाँ बेटा ठीक है जाओ और लेकर के आओ उस हिरणी को, उस हिरणी के बच्चे को, उस फॉन को। ये हैं मिलविल, जो थर्ड कैरेक्टर है स्टोरी में, मिलविल। ये एक फॉरेस्टर हैं, ये जंगल में रहते हैं और ये जंगल के एक ऑफिसर माने जा सकते हैं, आप कह सकते हो आप। ये घर पर आते जाते हैं, अ, जॉडी के या जॉडी के फादर के घर पर आते जाते हैं, ये उनके दोस्त हैं। चूँकि घर जंगल के बगल में ही है इसलिए, अ, ये जो है आसपास के इलाके में ये लोग जो हैं वो इनके घर आते हैं, जॉडी के घर आते हैं। और यही महोदय हैं जो जॉडी को लेकर के जंगल में जाते हैं उस फॉन, उस हिरनी के बच्चे को वापस लाने के लिए अपने घोड़े से। ये एक करेक्टर हैं डेक विल्सन, ये भी फॉरेस्टर हैं, ये भी विल के साथ जो मिल के साथ आते हैं, अ, घर पर जॉडी के, और ये भी परमिशन देते हैं, ये भी कहते हैं हाँ बच्चे को लाना है, अगर आपने माँ को मार डाला है, यानी कि फॉन के माँ को, हिरणी को अगर आपने मार डाला है तो हिरणी के बच्चे को आप लेकर के घर पर आइए, यही मानवता है। तो ये भी, अ, साथ देते हैं जॉडी का उस फॉन को घर पर लाने के लिए। और ये फ्लैग, फ्लैग जो है वो जॉडी का लाया गया फॉन का नाम है, यानी कि ये फॉन है।
ये है फॉन। फॉन का मतलब हिरनी का बच्चा। तो हिरनी का बच्चा बाद में इसका नाम फ्लैग रखा गया। ये आपको याद रखना पड़ेगा कि जॉडी ने जब इसको अपने घर लाया तो इसका नाम फ्लैग रख दिया, ठीक है। और ये तो है, आपको पता ही होगा महोदय हमारे जॉडी, जिनके बारे में मैंने इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि पूरी कहानी इन्हीं के बारे में है। आप पूरी कहानी पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो चलते हैं स्टोरी को कंफर्म करते हैं। नाम आपने सुनी लिया जॉडी, जूडो का, बाकी लोगों का। तो अब चलते हैं स्टोरी की शुरुआत करते हैं। जॉडी के पिता पेनी को एक रैटल स्नेक ने काटा, जो कि पैर में नहीं काटा, हाथ में काटा है, लेकिन मुझे मिला यही फिग, फिगर, इसलिए मैंने रख दिया। तो हाथ में काट लिया रैटल स्नेक ने, एक जहरीले सांप ने उनके हाथ में काट लिया, पेनी के हाथ में। पेनी जो कि जॉडी के फादर हैं। चूंकि उनका घर जंगल के किनारे ही बना था, इसलिए उन सब ने मिल करके जल्दी से एक मृगी को, ये मृगी है और ये इसका बच्चा है, ये दोनों टहल रहे थे, मृगी को मार डाले ये लोग और मार करके उसके दिल को, जिगर को जहर बाहर निकालने के लिए यूज कर लिया। जॉडी ने देखा कि जो मृगी का छोटा सा बच्चा था वो अकेला रह गया था, जो फॉन था वो अकेला रह गया था। अब फॉन का विचार जूडी के मन में जो था वो दिन रात घर कर रहा था। सोच रहा था कि कैसे मैं उस बच्चे को लेकर के आऊँ, सोच रहा था कि मैं इस बच्चे को लेकर के आऊँगा, ऐसे गले लगाऊंगा। वो बच्चा कितना क्यूट था, छोटा था, माँ उसकी मर गई, वो बच्चा कैसे जिएगा, वो भी मर जाएगा। इसलिए चुपचाप वो अपने पिता के बिस्तर के पास जाता है। जॉडी अपने पिता से उसका हाल पूछता है, यानी आपका हाल कैसा है ये पूछता है जॉडी अपने बाप से। फिर उसने यानी कि जॉडी ने मृगी के बच्चे के बारे में यानी कि फॉन के बारे में बोला, कहा कि आप उसको याद कर रहे हो ना, आपको याद होगा वो बच्चा एक था जब हमने मारा था डो को यानी कि हिरनी को, तो उसका बच्चा भी था। फादर को याद आता है, वो कहता है कि आ, फॉन को घर लाने की अनुमति दे दीजिए मुझे, उस मृगी के बच्चे को लाने की अनुमति दे दीजिए। जॉडी उसका लालन पालन करना चाहता था, जॉडी चाहता था कि मैं उसका लालन पालन करूंगा घर पर। पहले तो जो पिता थे इसके वो नहीं माने, पेनी जो थे वो दुविधा में थे, वो कहते नहीं ऐसे कैसे बच्चे को लाओगे, खिलाओगे पिलाओगे, नहीं सही है, ये यहाँ रहना सही नहीं है। तो जॉडी ने तर्क दिया, कहा कि जो फॉन का फॉन बच्चा है जो, वो उसका पालन बोझ नहीं होगा हमारे लिए। जब तक फॉन पत्तियाँ और एकरन खाने लायक न हो जाए, एकरन एक प्रकार का भोजन है जो खाते हैं ये जीव, ये हिरन हिरनी, तो जब तक पत्तियां एकरन खाने लायक ना हो जाए वो मृग शिशु यानी फॉन, तब तक वो मेरा दूध पिएगा। यानी जॉडी कहता है कि आप मत दीजिएगा, मैं अपना दूध उसको पिला दूंगा, लेकिन आप ले करके आइए, यानी कि मुझे अनुमति दीजिए मैं लेकर के आऊँ। जॉडी ने यह भी कहा कि फॉन की दुर्दशा का उत्तरदायित्व तो हमारे ही परिवार का था, हमने ही तो उसके जीवन को बर्बाद कर दिया उसकी माँ को मारकर।
पेनी ने माना कि फॉन को भूख से मरने के लिए छोड़ देना पाप होगा। इसने सोचा हाँ ये सच में पाप है, उसको भूख से मरने के लिए छोड़ दिया, वो भी छोटा सा बच्चा था। अतः उसने जॉडी को अनुमति दे दी। उसने कहा कि फॉन घर में लाने के लिए जाने से पहले तुम अपनी माँ से जरूर मिल लेना। वो कहता ठीक है पिताजी, मैं माँ से मिल करके तब फिर जाऊंगा जंगल में लाने के लिए उस बच्चे को, फॉन को। जॉडी जो है वो आता है, ये अलग पार्ट है। जॉडी जो है वो आता है, आ, मेज पर बैठ जाता है बिल्कुल चुपचाप अपने माँ के बगल में। माँ जो है उसकी वो प्याले में कॉफ़ी लेकर के आती है। जब जूडी ने उस फॉन को घर लाने की बात कही तो माँ जो थी वो चौंक पड़ी। उसने अनिच्छा जाहिर की, उसने कहा नहीं ये सही नहीं है, नहीं लाना है तुम्हें। तो जॉडी ने बताया कि पिताजी ने परमिशन दे दी है। उसने कहा कि पिताजी ने कहा था कि फॉन को भूख से मरने के लिए छोड़ देना ये पाप होगा, अन्याय होगा, ये कृतघ्नता होगी, ये कृतज्ञता नहीं है हमारी, हमें उसको लाना चाहिए। माँ कुछ कह पाती इसके पहले जो विल्सन महोदय थे, विल्सन महोदय ने कहा कि सही बात है, जोड़ी को उस बच्चे को घर लाना चाहिए क्योंकि संसार में कोई भी चीज़ पूरी तरह से मुफ्त नहीं मिलती। इसका मतलब था कि मृगी की जान लेने के बदले उन्हें उसकी कुछ कीमत चुकानी ही चाहिए, और यहाँ पर कीमत थी फॉन का पालन पोषण करना, मृग के बच्चे का पालन पोषण करना। तभी मिस्टर will जो थे वो भी बोल उठे। उन्होंने कहा हाँ मैं अपने घोड़े पर लेकर के जाऊंगा जॉडी को, जंगल तक ले जाऊंगा मैं इसको, और आप परमिशन दे दीजिए। माँ लाचार हो गई। उसने जोड़ी से केवल इतना कहा कि वह फान को अपना दूध दे सकता था, उसके अलावा मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगी फान को खिलाने के लिए। तो अगर तुम्हें खिलाना पिलाना है तो अपना दूध देना, मैं कुछ देने वाले नहीं। जूडी ने अपनी माँ बैक्स्टर को आश्वासन दिया कि वह भोजन काल के समय यानी डिनर के समय वापस आ जाएगा, आप परेशान मत होइए। मिस्टर will जो थे, मिल विल, ये घोड़े पर बैठा देते हैं बच्चे को यानी कि जॉडी को, और उसके बाद वो खुद पर खुद भी बैठ जाते हैं घोड़े पर, पीछे बैठा देते हैं जॉडी को। अब जो था घोड़ा चलने लगा है। अब मिल महोदय जो हैं ये जूडी से पूछते हैं कुछ बात, पूछते हैं कि ये तुम बताओ, वो जो मृग का बच्चा था, जो डो का बच्चा था, हिरनी का बच्चा था, वो नर कैसे था? तुम्हें कैसे पता कि वो आ, नर है, वो मादा क्यों नहीं है, वो बच्चा है, बच्ची क्यों नहीं है? तो जूडी ने उसे उत्तर दिया कि जो मृग शिशु होते हैं उनके शरीर पर चित्तियां एक लाइन में होती हैं और यही नर होने का संकेत था। इसलिए मैंने देखा जब था तो मैं जान गया था कि ये जो है वो फॉन है, वो बच्चा है, बच्ची नहीं है। जंगल में जाते हैं, ये बताता रहता है, ये समझा रहा है, यानी कि चूंकि डो को मारने के लिए जिस जिस जगह पर गए थे उसके पिता यानी कि मिस्टर पेनी और ये जोड़ी दोनों लोग गए थे मारने के लिए उस, उसकी माँ को, हिरणी को। तो यही रास्ता बताता है कि किस रास्ते से जाना है हमें। तो ये रास्ता बताता है और उसी रास्ते पर जो मिल विल हैं ये घोड़े पर लेकर के जाते हैं। जाते हैं बाद में जंगल में पहुँचते जब हैं तो उसके बाद जो जोड़ी है वो मिलविल को वापस भेजना चाहता था। वह फॉन के साथ एकांत चाहता था, वो नहीं चाहता था कि ये भी यहाँ ठहरे। दो कारण थे इसके जिसके कारण वो भेजना चाहता था मिलविल को घर और वो अकेले ढूंढेगा। पहला कारण था कि संभव है कि जोड़ी को वो फॉन न मिले। क्यों ना मिले? हो सकता है कि वो मर चुका हो, या हो सकता है कि वो इतना दूर जा चुका हो कि उसे ढूंढ ना पाए ये बंदा, यानी जोड़ी उसे ढूंढ ही ना पाए। और अगर इस स्थिति में चाहे वो मर गया हो बच्चा या ढूंढ ना पाए तो उसको बहुत निराशा होगी। और ये नहीं चाहता जोड़ी कि मेरी निराशा, मेरे रोते हुए शकल को मिलविल देखें। और दूसरा कारण था उसका मना करने का इनको, और वो ये कि अगर जो फॉन है उसे मिल जाए, मिल गया, तो फॉन का जोड़ी से जो मिलन होगा ना वो बहुत प्यारा होगा, बहुत रहस्यपूर्ण होगा। और वो इस प्यारे से रहस्यपूर्ण जो मिलन है इसकी खुशियों को वो किसी और से साझा, किसी और से बांटना नहीं चाहता। तो खुशियाँ हो या गम हो, वो अकेले चाहता है। वो नहीं चाहता कि मैं रोऊं तो ये देखें, वो नहीं चाहता मैं खुश हूं तो ये देखें। इसलिए ये इसने कहा कि आप चले जाइए। पहले तो ये मना किए, ये कहे नहीं नहीं मैं नहीं जा सकता, मैं ऐसे कैसे जा सकता हूँ तुम्हें छोड़ करके। उसने कहा कि झाड़ियाँ इतनी घनी थी कि आ, तुम कहीं परेशान हो गए, खो गए, अगर रास्ता भटक गए जंगल में तो तुम्हारा क्या होगा, तुम्हें भी सांप डस सकता है। फिर बोला जोड़ी ने कहा नहीं, इतनी घनी झाड़ियां हैं कि घोड़ा उनमें से होकर नहीं गुजर पाएगा, घोड़े को खरोच लग सकती है, घोड़े को चोट लग सकती है, आप जाइए, आप आप पैदल भी नहीं आ सकते मेरे साथ, मैं नहीं चाहता आप मेरे साथ आइए। तो सीधे सीधे जोड़ी ने मना कर दिया और इस तरीके से ये महोदय जो है वे विवश हो गए वापस जाने के लिए। तो अंत में जोड़ी ने कहा मिलविल को कि आप चिंता की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे आप देखिएगा, मैं आपको यहाँ पे फिगर बाई फिगर है ये, तो यहाँ पे कहता नहीं आप जाइए और आप परेशान मत होइए, मैं आराम से चलाऊंगा। इस तरीके से जो मिलविल है महोदय वो कहते हैं ठीक है, अपना ध्यान रखना, सावधान रहना, मैं जा रहा हूँ। वो चले जाते हैं घोड़े पर बैठ करके। अब जॉडी जो है वो धीरे धीरे आता है जंगल की तरफ। जंगल वहाँ से कुछ देर ढूंढने के बाद वो उस जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर डेड बॉडी पड़ी हुई थी उस हिरनी की, क्योंकि उन्हें पता था कि हिरनी की डेड बॉडी यहीं है, यहीं से तो उन्होंने उसका लीवर और उसका हार्ट निकाला था। तो वहाँ पहुँच जाते हैं जहाँ उसका डेड बॉडी है, जहाँ उस जहाँ वो पड़ी हुई थी। वहाँ आसपास वो देखता है, वो यहाँ वहाँ ढूंढता है, ढूंढता है कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है। बहुत सारी जगह वो ढूंढना शुरू करता है कि कहाँ पर बच्चा है। बच्चा वहाँ नहीं था। उसने छोटे छोटे खुर, बच्चे का जो खुर है उसके निशान को ढूंढना चाहा, लेकिन जंगल इतना घना था कि वो असफल हो गया, ढूंढ नहीं पाया। तभी उसे कुछ हलचल सी आवाज़ हुई। जब ये देखना चाहा उसे कुछ हलचल सा लगा, लगा कि कुछ हिल रहा है।
वो बंदा उस तरफ गया जहां वो पत्तियां हिल रही थी। अपने, अपने इस फान को देख करके जूडो जो थे, जो जोड़ी थी, वो खुशी से फूल उठा। वो देखा बच्चा जो था वो अंदर ही बैठा था और वो कांप रहा था। उसने उसे उठाने की आ, कोशिश की। वो बंदा, आई I mean mean, जो फॉन था वो भाग नहीं रहा था, वो उठ भी नहीं रहा था। शायद वो बहुत आ, परेशान था अपनी माँ को देख करके। मृग शिशु यानी कि फॉन के कोमल गर्दन पर जोड़ी ने अपना हाथ रखा। उसने उसे बड़े प्यार से सहलाया, उसे प्रसन्नता से फील हुई। आपने देखा होगा जानवरों को जब आप जानवरों के गले पर हाथ फेरते हो ना, उसे बड़ा रिलीफ फील होता है, बहुत अच्छा लगता है। तो चूंकि जानवर तो ये भी है, इसलिए ये जो है ये बड़ा रिलीफ फील किया उस समय। वो जो है बच्चे को धीरे से उठा लेता है, अपने गोद में लेता है और वो चाहता है कि वो उस तरफ से नहीं जाएगा जिस तरफ से रास्ता है, क्योंकि उसे डर था कि अपनी माँ के कंकाल को, डेड बॉडी को देख करके फिर से कहीं बच्चा जो है वो व्याकुल ना हो जाए, फॉन जो है वो व्याकुल ना हो जाए। इसलिए खुले मैदान को छोड़ करके वो झाड़ियों से होकर के जाने लगा। चलना कठिन था, झाड़ियाँ दुर्गम थी, फिर भी वह फॉन को अपनी बाहों में उठाए चलते जा रहा था, चलते जा रहा था। लंबा रास्ता था, वह पगडंडी पर चलता गया। इधर से देखिएगा, यहाँ पे लंबा रास्ता था, वो पगडंडी पर चलता गया, चलता गया, चलता गया। वो उस रास्ते पर जा रहा था जो उसके घर की ओर जाती थी। अब वो आराम करने के लिए रुका क्योंकि उसकी सांसें फूल रही थी। छोटा बच्चा तो वो भी था और एक 10-12 किलो के बच्चे को उठा करके वो लेके जा रहा था जंगल में से वो भी। उसने फॉन को नीचे उतार दिया। फॉन मिमियाया और उसने जोड़ी की ओर देखा। जोड़ी मोहित हो गया। उसने कहा, सांस ले ले भाई, फिर मैं तुम्हें लेके चलूंगा। वह बोला, उसके पिता ने कहा था, उसने सोचा कि उसके पिता ने कहा था कि यदि फान को पहले उठा करके चलो तब वह फिर अपने आप पीछे चलने लगेगा। इसलिए उसने सोचा कि अब मैं इतना दूर उठा, उठा ही लिया हूँ तो क्यों ना मैं इसको आजमाऊँ, अब ये मैं, अब ये मेरे पीछे पीछे चलेगा, थोड़ा मैं आगे चलूँ। तो ये आगे चला है, यहाँ देखिए आगे चला है, लेकिन ये हिला तक नहीं। ये बच्चा फान जो है, जो मृग शिशु है, वो हिला ही नहीं। अतः उसे उठाने वह फिर से वापस चला गया। यहाँ तक पहुँच गया था, ये उठा ही नहीं, हटा ही नहीं, हिला ही नहीं। तो ये बंदा फिर से जाता है वहाँ पे और फिर से उसे उठा करके गोद में फिर से लेकर के जाता है। बाहों में मृग शिशु को उठाए वह आगे चल पड़ा। वह अधिक दूर न जा सका, वह बहुत थक चुका था। पर इस बार जब वह, आ, आगे बढ़ा तो मृग शिशु उसके पीछे पीछे भी चलने लगा। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, जब ये कुछ दूर पहुँच गया था तो मृग शिशु जो है वो उसके पीछे पीछे चलने लगा। लेकिन कुछ दूर जब गया तो फिर से वो रुक गया मृग शिशु। शायद वो थक चुका था या वो जाना नहीं चाहता था, इसलिए अंत में फिर से उसे उठाना पड़ा।
जो फॉन था उसको उठाए वो अपने घर के द्वार पर पहुंच गया। जॉडी अपने घर के द्वार पर पहुंच गया। दरवाजे पर जॉडी के मन में एक विचार आया। उसने सोचा कि अपने पिता के कमरे में लेकर के चलता हूँ इसको, माँ के कमरे में जाऊँगा तो शायद माँ कुछ डांटे वाटे। तो वो लेकर के चला गया अपनी माँ, अपने पिता के कमरे की तरफ। उसने उस बच्चे को उतार दिया, लेकिन बच्चा सीढ़ी नहीं चढ़ सका, इसलिए फिर से उसने उसको उठा करके अपनी गोदी में जोड़ी जो है वो अपने पिता के बिस्तर के पास लेकर के जाता है। जॉर्डी ने अपने पिता को उस बच्चे को, फॉन को दिखाया। पिता ये देखकर बहुत खुश था कि जॉर्डी जो चाहता था उसे वो मिल गया, यानी कि तुमने वो कर दिखाया जो तुम, तुमने सोचा था करने के लिए। अब जॉर्डी चाहता था कि इस बच्चे को दूध पिलाऊं मैं, क्योंकि ये बच्चा भूखा शायद बहुत था। उसे गॉड में तंबू, तुम्बे में उसने, चूँकि होता है कुछ चीज़ों का बना हुआ, जैसे कि आप कह सकते हो लौकी का या कद्दू का, इसका जो होता है खोल टाइप की, कवर टाइप की जो होती है, वैसा ही कुछ था जिसे तुम्बा कहते हैं। उसमें उसने दूध गिराया और कहा कि भाई अब इसको पिलाना चाहिए। तो दूध इसने गिरा दिया उसमें और कहा पीने के लिए, बट वो हिलाए नहीं, डुलाए नहीं, वो पीना ही नहीं चाहता था। हार मान करके जोड़ी ने अपने उंगलियों से दूध में उंगलियां डाल करके और फिर उंगलियां जो है वो फॉन के मुंह में, बच्चे के मुंह में उसने डाली। जब उसने बच्चे के कोमल मुंह में डाला तब वो बच्चा फॉन जो है आतुरता से दूध चाटने लगा और थोड़ी ही देर के बाद वो तुम्बे से दूध पीने लगा। यानी कि थोड़ी देर बाद ये बच्चा जो है साथ घुल मिल गया और इस तुम्बे से दूध पीना शुरू कर दिया। इस तरीके से स्टोरी खत्म होती है। एक बच्चे का एक बच्चे के प्रति क्या लगाव था वो खत्म होता है यहाँ पे। आशा है आपको ये कहानी समझ में आई होगी। ये है THIS IS JODY'S FAWN। तो ये अब जॉर्डीज, जॉर्डीज का फॉन हो चुका है, इसका खुद का हो चुका है, अब ये दोस्त हो चुके हैं। हम चलते हैं स्टोरी के अंत में ये कंफर्म करने जो SOLUTION है जो बुक में है। पेज नंबर 90 में देखिएगा, टेक्स्ट बुक का SOLUTION है। 1 2 3 क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे और ये 4 क्वेश्चन है। फिर पेज नंबर 91 में फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन है और इसके आंसर है। फिर 94 में ये पहला क्वेश्चन आंसर है, ये दूसरे का क्वेश्चन है और तीस, दूसरे का आंसर यहाँ पे है। दूसरे का ये आंसर है, ये आंसर है, ये पहला दूसरा तीसरा इसका पार्ट है। ये तीसरा क्वेश्चन तीसरा आंसर है, ये चौथा क्वेश्चन चौथा आंसर है। और ये वर्किंग विद द टेक्स्ट जो पेज नंबर 94 में ये फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन, ये थर्ड फोर्थ क्वेश्चन। इस तरीके से सारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपको लिखने में आसानी हो। आशा है आपको स्टोरी समझ में आई होगी। अगर आपको पसंद आया होगा ये कहानी तो आप लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। कोई परेशानी होगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, कोई सुझाव देना होगा उसके लिए भी शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए, इस कहानी के बारे में उनको भी नॉलेज हो जाए। सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा, और घंटी का बटन जरूर बजा दीजिएगा ताकि आपको जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you for watching the video.